नवश्कार दोस्तो आज हम इस पाम का एनालिसिस करेंगे पहली नजर में ये पाम लंबा है रेक्टेंगल है जब इस तरह का पाम होता है तो व्यक्ति मेहनत से ज़्यादा बोल कर अपना कारियर पुरा करने की कोशिश करता है और उसमें वो सफल भी होता है दूसरा इस पाम में एक जो खासियत है दूसरी वो ये दो उंगलिया जोइंट है जब किसी व्यक्ति के इस तरह की उंगलिया फोटोग्राफ्स लेते समय जोइंट रहती है तो ऐसा व्यक्ति अपनी संपत्ति का प्रदर्शन करना पसंद नहीं करता ये इनमें खास बात होती अगर यहां पर इनका उंगलियों का खुला रहना हमेशा रहती होगी इस तरह से तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन के प्रती थोड़े से बेफिक्रत टाइप के लोग भी रहते हैं इनकी छोटे उंगली फर्स फैलेंज तक पहुच रही है थोड़ी सी कमी है तो मेरे इसाब से कोई खराबी नहीं है इनकी कम्मिनिकेशन स्किल भी अच्छी होगी डोकुमेंटेशन ये वो सब अच्छी तरह से कर लेते होंगे इनकी उंगलियों में कोई कमी नहीं है एक जो गुरु की उंगली सनी की और जुक रही है तो ऐसे व्यक्ति धर्मिक होते है और जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ते है वैसे वैसे धर्म की भावना इनमें जादा होती है इस पाम पर एक भी खड़ी लाईना लाईने उंगली पर नहीं दिख रही है जब ऐसा व्यक्ति होता है जिनके उंगलियों पर खड़ी लाईने नहीं होती तो ऐसे व्यक्तियों के मित्र भहुत ही कम होते है इस पाम में एक और खासियत है वो यह है कि इनका अंगुठा इतना शशक्त अंगुठा किसी भी व्यक्ति को सफलता दिलाता ही है पूरे पाम पर केवल भाग्य रेखा या धन रेखा ही धन नहीं दिलाती बहुत सारे चिन बहुत सारे उंगलिया उनके आकार प्रकार भी धन प्राप्त करने में सहयक होते है अगर किसी व्यक्ति का अंगुठा शशक्ते नहीं होगा तो वो जादा धन मेरे ही सबसे कमा नहीं पाता परिस्तर का अंगुठा या अच्छा खासा धन अर्जित करने में सहयक होता है अब चलते हैं इनके परवतों की और बुद्परवत ना जादा उबरा है ना दबा हुआ है और उस पर खड़ी लाइन भी है और एक लाइन यहां से भी निकल रही है जब इस तरह के हिदय रेखा से कोई रेखा उपर जाती है तो ऐसे व्यक्तियों को टेकनोलोजी का अच्छा ग्यान होता है चाए वो साइन्स हो या टेकनोलोजी हो ऐसे व्यक्तियों को ग्यान उस वस्तु का भहुत भेतर ग्यान होता है अब चलते हैं इनके सुर्य परवत पर सुर्य पर्वत पर भहुत रेर में जो दिखती है इस तरह की लंबी रेखा सुर्य पर्वत पर और जैसे जैसे उमर बढ़ रही है वैसे वैसे ये डार्क भी हो रही है और इसका एक्टिवेशन पिरियर लगबग 33-34 से सुरू हो रहा है और अप टो एंड तक जा रही है ऐसी सुर्य रेखा सुरुवात में भहुत संगर्श कराती है पर जैसे इसका एक्टिवेशन पिरियर चालू होता है व्यक्ति को बैठे बैठे पैसा भी आता है और अच्छा काम भी और धन भी मिलता है जितनी भी उपर रेखाए जाती है हाथ पर वो सबी रेखाए धन अरजित करने में सहयोग करती है इस रेखा के बारे में आगे फेट लाइन पर जब चर्चा करेंगे तब और विशे लेंगे फिलाल और ऐसी रेखा जब बड़ी सुर्य रेखा हो तो ऐसे लोगों के संपर्क में बहुत बड़े बड़े व्यक्तित्वों वाले लोग संपर्क में आते बड़े बड़े जो अपनी फिल्ट में मास्टर होते ऐसे लोग इनके संपर्क में आते इनके सनी परवत न दबा न उबरा और स्पेस भी अच्छा है यानि ये मेहनत भी करने वाले व्यक्ति है प्लस उस पर एक गुरु परवत की और जाती रेखा भी है हो सकता है इनको उमर के धलान पर पारिवारिक सहयोग या ससुराल का सहयोग या कोई राजनेतिक सहयोग इनको प्राप्त हो और इनका धन अर्जन हो यानि उससे धन भी मिले अब चलते इनके गुरु परवत पर गुरु परवत पर इनकी बहुत सारी साइने है सबसे बड़ी साइन है इतना बड़ा स्क्वेर जब इतना बड़ा square गुरू परवत पर बनता है तो आपको मैंने बहुत बार बताया कि ऐसा व्यक्ति बोलने में, teaching में, class किसी को पढ़ाने में काफी expert होता है प्लस 32 साल के पहले ऐसे व्यक्ति का घर आ जाता है और ये तो काफी बड़ा square है तो इनको घर भी काफी बड़ा मिलाओगा इनसे जब मेरी chat पर बात हुई, whatsapp पर तो इनोंने दो साल पहले ही, अभी इनकी उम्र 34 साल है दो साल पहले ही 3 bedroom का flat लिया हुआ है, इनसे discuss हुआ यानि ये जो square है, इतने सारे फायदे देता है प्लस, 36 साल के बाद इनको authority position मिलेगी दीरे दीरे गक्ती उस तर पर पहुचना शुरू करता है 36 से उसका असर होना चालू होता है दूसरी sign इनके palm पर है, ये horizontal रेखा है इनकी भविश में multiple income के सुरोथ create होंगे या अभी भी होंगे, बहुत long term इनके नहीं रहेंगे कोई सुरोथ 15 साल के लिए रहेगा, कोई 10-12 साल के लिए रहेगा पर इनको multiple income के सुरोथ हमेशा मिलेंगे दूसरा इस गुरू परवत पर एक खड़ी line भी जा रही है जो start तो पीछे से हो रही है पर ऐसी रेखा भी निरंतर प्रगती दिखाती है अब चलते हैं इनके अंदुरूनी मंगल अंदुरूनी मंगल चाहिए उतना उभरा हुआ नहीं है मद्यम है अंदर डवलब नहीं बोल सकते डवलब अंदुरूनी मंगल कह सकते और उस पे कोई खास जादा रेखाए नहीं है यानि ये काफी हिम्मत वाले तो होंगे अब चलते हैं इनके भारी मंगल पर भारी मंगल भी मद्यम है ना उभरा है ना बैठा हुआ है तो हिम्मत थोड़ा हिचक चाहते होंगे किसी के सामने या कोई नीने लेते समय पर फिर भी नीने ले लेते होंगे इतना भी उभरा हुआ नहीं है कि तुरंद काम करें थोड़ा सोच विचार कर काम करने की मनुवरुत्ती इनकी होगी चंद्रपरवत एकदम साफ सुत्रा कोई उस पे मुझे निसान दिखने ही रही है एकदम clean and neat तो ऐसा चंद्रपरवत भी अच्छा imagination पावर देता है व्यक्ति को अब चलते इनके सुक्रपरवत पर सुक्रपरवत अच्छा सा उबरा हुआ और साफ सुत्रा जब इतना साफ सुत्रा सुक्रपरवत हो तो सुक्र के गुन अच्छे खासे व्यक्ति को मिलते प्लस इनके हाथ पे एक मोटी सी रेखा शुक्र की निकल रही है, तो इनको लगजरी भी लाइफ में मिलेगी, गारी गोड़ा अच्छा घर, लगजरी, ब्रांडेट वस्तुए पहनना, अच्छी अच्छी जितनी दुनिया में अच्छी चीजे है, अच्छी जगा, रहना, अच्छा खाना, ये सब इनको शुक्र प सनी और गुरू के बीच में से सुरू होकर अन्त तक जा रही है जब इस तरह की रेखा हो तो आदमी सच्चा प्यार करने वाला व्यक्ति होता है व्यक्ति प्यार का प्रदर्शन भी करता है चार लोगों के सामने भी और जिससे चाहता है उसे दिल से चाहता है प्लस ऐसे व्यक्ति भावनाओं से नेड़ने लेने वाले होते है और ज़्यादा खेल इनके अगर अगर पाम में है तो इनकी माइन लाइन पर है इनकी माइन ल से हो रही है और यहां कर एक और लाइन आगे बढ़ रही है और यह लाइन यहां पर कटा हुए यह उमर-30 के आसपास इनके जीवन में कोई घटना घटी होगी जिस समय थोड़ा सा टेंस भी इनका गया होगा और 30 के पहले इन्होंने जो जिन्गी जी होगी वो बेफिक्री वाली जिनगी जी होगी और दुनिया भर के दिमाग के अंदर प्लानिंग किये होंगे और उसको implementation ये करने ही पाये होंगे क्योंकि जब मंगल छेत्र अंदरवी मंगल से कोई माइन लाइन निकलती है तो व्यक्ति भहुत सारा प्लानिंग करता है पर उसको implement नहीं कर पाता और जब माइन लाइन ब्रेक होती है तो ऐसा व्यक्ति ब्रेक के पिरियर्ड तक जीवन को seriously नहीं लेता और उसके बाद जब दुसरी माइन लाइन शुरू होती है तब जीवन को seriously लेना शुरू करता है यहां से इनकी ब्रेक हुई है दुसरी इस माइन लाइन की खासियत है माइन लाइन को मिला कर एक लाइन इस तरह से उपर जा रही है यानि इनके ब्रेक के समय इनको कोई बड़ी opportunity भी मिली होगी जब कोई रेखा हथेली पर उपर की तरफ दुष्टी करे तो उसका मतलब यह होता है कि वो समय कोई न कोई बड़ी opportunity जीवन में प्राप्त होती है और इनसे मेरी बात हुई इनको उस समय बड़ी opportunity भी मिली उसके बाद इनकी mind line एकदम सीधी चल रही है यानि उसके बाद ये 30 साल के बाद जीवन को seriously लेना सुरू किया होगा और ये आर्थिक उन्नति की और आगे बड़े होंगे अब चलते हैं इनकी जीवन रेखा पर जीवन रेखा पर यहां पर 30 साल तक की उमर तक काफी जिग जैक है इसका मतलब यह होता है कि जब इस तरह की रेखा दिखे जिग जैक तो व्यक्ति उस उमर तक संगर्स में जीवन रहता है सांती से जी नहीं सकता काफी जमेला उसके जीवन में रहता है पर उसके बाद 30 साल के बाद यह जीवन रेखा स्मूथ चल रही है थोड़ा सा यहां पर सुझा हुआ है तो इनको तब्यत की थोड़ी सी नर्मी सरीर में मैसूस होती होगी एनरजी की कमी मैसूस होती होगी ये 40 साल तक के पिरियड में इनको एनरजी थोड़ी सी लोफी लोगी पर उसके बाद जीवन रेखाई एकदम स्मूथ है और इस रेखा पर कोई ज़्यादा काटने वाली रेखाई भी नहीं है और जो काट रही है वो कोई इतनी strongly नहीं काट रही है कि इनको कोई जीवन में ज इतनी मोटी रेखा नहीं है पर इनके सरीर में लोफील 40 साल तक होते रहेगा उसके बाद इनकी एकदम स्वास्त एकदम बढ़िया रहेगा और इसी रेखा अभी ये जीवन रेखा है वो सीधी चंद्र की और देख रही है हो सकता है इनका भविश्य में विदेश में भी से काफी हो सकता है इस तरह की रेखा विदेश से कनेक्शन कराती है और इनको हमेशा अपने कमर का ध्यान रखना चीए क्योंकि इस तरह की जब रेखा घुमती है तो व्यक्ति काफी कमर से उसको तकलिफ हो सकती है अब चलते हैं इनकी फेट लाइन पर फेट लाइन की सुरुवात यहां से हो रही है यानि इनका और यहां पर मोटी है यह वेल टू डू फेमिली से होंगे बहुत अमीर तो नहीं पर खाते पिते फेमिली से यह बिलॉंग करते होंगे और यह रेखा चलकर अप्टू यहां तक पहुच रही है और इनकी उमर अभी 34 साल है इनका एक प्रश्ण था कि मैंने अभी बिजनेस की सुरुवात की है तो उसमें सफलता मिलेगी तो मैं आपको छोटा सा करसर लेकर बताता हूँ इनको 100% सफलता मिलेगी और वो इनके पाम पर भी दिख रहा है यह इस पिरियड में एक लाइन काट नहीं रही है उससे कनेक्ट होकर नीचे की तरफ आ रही है यानि यहां पर इनका एक्सपेंस कुछ न कुछ जब आज भी बिजनेस करता है तो एक्सपेंस भी होता है तो यह नुकसान नेज दिखा रहा कुछ न कुछ इन्वेशमेंट दिखा रहा है जब फेट लाइन से कोई रीखान निकलती है तो उसके द्वारा नुकसान नहीं होता कहीं न कहीं अच्छे खासे पैसो का investment होता है वो इनके पाम पर भी दिख रहा है और उसी के बाद इस फेट लाइन ने एक दिसा चेंज की यह ऐसे और आगे बड़ी हलकिसी दिसा चेंज की यानि इनका जो जॉब कर रहे होंगे और यह जो अभी काम करने जा रहे उनसे कोई न कोई connection होगा इतना बहुत बड़ा बदला इनका नहीं होगा कमाने के स्रोत में पर जब खुद का business करता है तो फेट लाइन पर उसका असर दिखता है दूसरा इनके सफल होने का कारण यह सुर्य रेखा यह 33 के आसपास से active हो रही है अब यह सुर्य रेखा जब इस तरह की होती है और इस रेखा को कोई major cut करने वाली कोई line भी नहीं है यानि इनका business 100% सफल जाएगा और इतनी बड़ी सुर्य रेखा होती है तो वो उसको यश मान सम्मान सब मिलता और बैठे बैठे व्यक्ति के पास पैसे आते बहुत कम hard work करना पड़ता है जब इसका activation होता और यह जैसे जैसे उमर बढ़ेगी यह डार्क होते उसके बाद इनकी fate line नरम हो रही है और यह आगे बढ़ रही है और यहां पर तीन हरदे रेखा से निकले हुए कटा रहे है इस पीडियर में इनके पास लगातार तीन पारिवारिक खर्चे इनके द्वारा होंगे इनका ध्यान व्यपार में कम हो जाएगा और इनका ध्यान उस पारिवारिक expense में या उस पारिवारिक प्रोग्रामों में ही लगा रहेगा यह इनके हाथ से दिख रहा है फेट लाइन अप्टू यहां तक जा रही है पर यहां इनका ध्यान बटेगा और इनका पारिवारी के एक्सपेंस काफी होगा और उमर लगबग बावन त्रेपन के आसपास तो बावन के आसपास तो हेवी एक्सपेंस यह करेंगे परिवार के लिए क्योंकि एक पूरी लाइन मोटी सी नीचे जा रही है पर यहां पर यह मोटी है काटने की जगह पर थोड़ी सी कम मोटी है फिर भी यहां पर इनका एक्सपेंस काफी हेवी होगा ऐसे समय पर व्यक्ती ब प्लस एक और लाइन और ये लाइन ये सब रदे रेखा से निकल रही यानि ये खुद की इच्छा से expense करेंगे बागी इस लाइन पर कहीं पर भी कोई नुकसान जाने जैसा मुझे दिखने ही रहा है और इस period के बाद ये लगबग energy लगाना छोड़ देंगे और इन्होंने जो कमाए होंगे पैसे उसी से ये इनके पास earning चालू होगी और अच्छी मात्रा में earning शुरू होगी यानि इनके जीवन में पैसों का आना भरपूर मात्रा में शुरू होगा हाँ अभी इनका एक प्रश्ण था कि मुझे multi-millionaire बनना है अब multi-millionaire बनने के लिए सुर्य रेखा है बाकी चिन भी है पर उस तरह के चिन नहीं है जो एक भुद रेखा हलकी सी दिख रही है जब ये बुद रेखा एकदम strong हो जाएगी यहाँ पर हलकी सी है ये strong होकर इतना बड़ा money triangle जब बना लेगी तब इनको समझना चीए कि अभी इनका समय आ गया multi-millionaire बनने का पर इनका website काफी बड़े स्थर पे दोड़ेगा और अच्छी खासी मात्रा में इनके पास पैसे भी earn होंगे क्योंकि व्यक्ति के पास जब active sun line 33 से सुरू हो रही है उसके पहले ही व्यक्ति के पास घर लेने जैसे पैसे आ सकते है तो यह सूर्य रेखा जब 33 से active हो रही है तब कितने पैसे आएंगे आप imagine करो तो मेरे हिसाब से यह उत्तम पाम है अब इनको गुसा इस रेखा के कारण काफी आता होगा तो इसका सबसे बैश्ट उपाय है इस छोटी उंगली में एक अच्छा सा मोती कोई ज़्यादा महंगा नहीं आता वो पहन ले तो इनको काफी यह गुसे पर काबू मिल सकता है और दूसरा इनका गुरू यह दबा हुआ है यानि परिवार में ऐसे वेक्तियों को जब खड़ा या छोटा होता है तो परिवारिक सुख थोड़ा सा कम हो जाता है परिवार यानि अपने परिवार का नहीं पत्नी और बच्चों का नहीं माबाप चाचा बुआ उस तरह का जो परिवार है भाई उस तरह के सुख कम मिलते है और दबा होने से परिवार में एक्सपेंस भी काफी बढ़ जाता है तो इनको मेरे इसाब से पुखराज भी धारन कर लेना चाहिए पर वो आता है थोड़ा सा कौशली मेरे इसाब से मैंने इनके सभी सवालों के जवाब दे दी है इस वीडियो में और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक क्यूँ